What is normal data? Normal data हम ऐसे डाटा को कहते हैं जो Normal कर्व को फॉलो करता हो। अब Normal कर्व से क्या मुराद है? Normal कर्व से मुराद है कि ऐसा कर्व जिसकी दोनों एक्सट्रीम्स के ऊपर जो नंबर्स हैं वो कम हो। इस डाटा के अंदर जो इंडिविजुअल वैल्यूज हैं, majority of individual values mean value के करीब हों, ऐसा डाटा Normal डाटा कहलाता है। जबकि जो Skewed Data है, Skewed Data के अंदर जो इंडिविजुअल वैल्यूज हैं उनका मीन वैल्यू के साथ जो डिफरेंस होता है वो काफी ज्यादा होता है। ये बेल शेप कर्व को फॉलो नहीं करता। अगर हम स्लाइड के अंदर जो फिगर दी है इसको देखें तो यहाँ पे जो Normal डाटा है, Normal डाटा का मीन, मीडियन और मोड बराबर होते हैं, जबकि जो Skewed Data है, Skewed Data का मीन, मीडियन और मोड बराबर नहीं है, उसके अंदर डिफरेंसेस हैं। उसके बाद जो Normal डाटा है, Normal डाटा के अंदर अगर हम इस डाटा का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालें, हम इसका स्टैंडर्ड एरर निकालें, तो इसके अंदर जो डिफरेंस आएगा बहुत कम आएगा। Normal डाटा का स्टैंडर्ड एरर और स्टैंडर्ड डेविएशन की जो वैल्यू है वो छोटी होती है, जबकि जो स्क्यू डाटा है, स्क्यू डाटा का स्टैंडर्ड डेविएशन और स्टैंडर्ड एरर ज्यादा होता है। इसी तरीके से Normal डाटा का जो मीन डेविएशन है वो ज्यादा होता है। अब ये ज्यादा क्यों होता है? इस वजह से कि जो स्क्यू डाटा होता है उसका स्प्रेड ज्यादा होता है, क्योंकि Normal डाटा के अंदर अगर जितनी भी हमारे पास इंडिविजुअल वैल्यूज हैं, इन तमाम इंडिविजुअल वैल्यूज को हम सम करें और टोटल के ऊपर डिवाइड करें तो हमारे पास उसकी एवरेज या फिर मीन आ जाएगी। उसके बाद अगर हम हर इंडिविजुअल वैल्यू को मीन वैल्यू में से माइनस करें, उसका डिफरेंस निकालें, तो Normal डाटा के अंदर ये जो डिफरेंस होगा ये बहुत कम होगा। लेकिन अगर हम जो स्क्यू डाटा है, स्क्यू डाटा का मीन निकालें और हर इंडिविजुअल वैल्यू में से इस मीन का डिफरेंस निकालें तो ये डिफरेंस ज्यादा होगा। जो Normal डाटा होता है, Normal डाटा के अंदर आउटलायर्स या एक्सट्रीम वैल्यूज बहुत कम होती हैं।
जबकि जो Skewed Data होता है, Skewed Data के अंदर एक्सट्रीम वैल्यूज या आउटलायर ज़्यादा होते हैं। समटाइम जब हम डाटा कलेक्ट करते हैं तो हमारे डाटा के अंदर फॉर एग्जांपल हमने 100 इंडिविजुअल्स का डाटा कलेक्ट किया और इन 100 इंडिविजुअल्स में से जो मेजॉरिटी ऑफ वैल्यूज थी उनके अंदर जो डिफरेंस था वो बहुत कम था। फॉर एग्जांपल जो वैल्यूज थी वो 40 और 60 के दरमियान में रेंज कर रही थी, लेकिन उनमें से चंद वैल्यूज ऐसी हैं जो कि 60 और 40 के दरमियान में लाई नहीं करती, बल्कि वो बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं। अब अगर ये दो वैल्यूज जो हैं हम अपने डाटा के अंदर शामिल करेंगे तो उससे हमारा जो डाटा है उसकी बेस के ऊपर जो हमने कंक्लूड करना है, जो रिजल्ट निकालना है, वो डिस्टर्ब हो सकता है। ऐसी जो आउटलायर्स वैल्यूज होती हैं उनको हम अपने डाटा में से एक्सक्लूड कर देते हैं और ये जो प्रोसेस होता है इसको हम डाटा ट्रिमिंग कहते हैं। तो डाटा ट्रिमिंग के ज़रिए हम अपने डाटा में से एक्सट्रीम वैल्यूज को निकालते हैं। लेकिन अगर हमारे पास जो वैल्यूज हैं उसमें से ज़्यादातर वैल्यूज जो है वो एक दूसरे से मैच नहीं कर रही, उनके अंदर बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस मौजूद हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये ओरिजिनल वैल्यूज हैं, ये एक Skewed Data है। तो इस किस्म का जो डाटा होता है उसमें से हम जो आउटलायर्स हैं उनको आइडेंटिफाई नहीं कर पाते और इस वजह से हम आउटलायर उसके अंदर से नहीं निकाल सकते। लेकिन Normal डाटा की ये पहचान है कि Normal डाटा के अंदर मेजॉरिटी ऑफ जो वैल्यूज हैं वो क्लोज टू the mean होते हैं, उसका जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो कम होता है, उसका स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन कम होता है, उसका मीन डेविएशन कम होता है, उसके अंदर आउटलायर्स की वैल्यूज बहुत कम होती हैं और मीन और इंडिविजुअल वैल्यूज का जो डिफरेंस है वो भी बहुत कम होता है और Normal डाटा एक Normal कर्व या बेल शेप कर्व को फॉलो करता है।